कल पिकनिक पे सब मेरे हाथ का बना खाकरा बहुत शॉक से खा रहे थे कब से सोच रहे हूँ कि खाकरा बीचना चालू करूँ पर ये FSSAI सर्टिफिकेट लेने के जंजट ने मुझे रोक रखा है जी हाँ, अब सही सोच रहे हैं वही सर्टिफिकेट जिसे इंडिया में कोई भी खाने का बिस्निस शुरू करने से पहले लेना होता है हाँ, हाँ, वही जो कोई भी पैकेज फूड के पैकेट पे दिखता है अब ये देखके आपके मन में भी सवाल आ रहे होंगे कि ये FSSAI सर्टिफिकेट है क्या? किस-किस को लेना होता है? इसके क्या फायदे है? कितना टाइम लगता है ये सर्टिफिकेट लेने के लिए? और सबसे इंपॉर्टन्ट, फीज कितनी लगती है? डरो मत! आपके इन ही सब FSSAI सम्मंधी सवालों के जवाब देने वाले हैं हम आज की विडियो में ये लाइसेंस सिर्फ पैकेज़ फूड ब्रैंड या कोई बड़ी फैक्टरी को ही नहीं एक रेस्टरांट या एक पानीपूरी के स्टॉल वाले को तक लेना कंपलसरी है तो चलिए, शुरू करते हैं FSSAI सर्टिफिकेट क्या है? और ये किसको लेना ज़रूरी है? FSSAI यानि Food Safety and Standards Authority of India अगर आप कोई भी खाने का बिजनिस शुरू करना चाहते हैं तो आपको ये सर्टिफिकेट की ज़रूरत होगी चाहे वो पानीपूरी की Food Stall हो, धाबा हो, रेस्टरांट हो, या फिर कोई होटेल जी, ये सर्टिफिकेट किसी में भेदभाव नहीं करता ये सर्टिफिकेट या लाइसेंस मिलने के बाद आपको 14 अंकों का नंबर मिलता है ये नंबर बड़ी कमपनीज पैकेट पे लोगों के साथ लिखती है अब आप पूछोगे, अरे पर ये लेने से होगा क्या? तो हम बताते हैं कि FSSAI सर्टिफिकेट या लाइसेंस लेने के 5A क्या क्या है पहला तो ये है कि आपको अपने कस्टमर्स को हेरा फेरी का ये डायलोग नहीं बोलना पड़ेगा क्योंकि ये सर्टिफिकेट होगा जिसके पास, कस्टमर का विश्वास होगा उसके साथ FSSAI सर्टिफिकेट कस्टमर्स में ट्रस्ट पैदा करता है और फिर जब बिजनिस बढ़ाने का टाइम आएगा तो ये सर्टिफिकेट पेपर वर्क में काम आएगा कुल मिला के ये आपके लिए एक प्रूफ का काम करता है कि आप और आपका ब्राइंड सक्षम है बिजनिस करने में क्या ये certificate online उपलब्ध है या फिर कोई government office जाना होता है अब 2022 में है जहां अधिकतर चीज़ें अब online मिलती है आपका FSSAI certificate online government की इस website पे जाके ले सकते है FSSAI certificate के लिए apply कैसे करना होता है ये certificate निकालने के लिए आपको इस website पे जाना है इसका link description में दिया है और चिंता की कोई बात नहीं है Step 1. Sign up अगर आप first time user हैं तो sign up करिए अपना email डालिए, एक नया password set करिए और हो गया Step 2. Start your registration process अब login करने के बाद, right पे आप license और registration पे click करें और वहां आपके और आपके business के बारे में basic details फिल करें Step 3. Upload documents and pay the fee amount End में आपको आपकी photo और government ID अप्लोड करनी होगी और फिर payment जो कि आप आसानी से net banking, debit या credit card या UPI से कर सकते हैं और सबसे important बात Payment होने के बाद आपको screen पे application receipt दिखेगी वहां एक reference number दिखेगा उससे note करना मत भूलिएगा ये आपका application status चेक करने में काम आएगी हाँ हाँ पता है अब यही सोच रहे हो सब कुछ तो बता दिया अब ये भी तो बताओ कि ये certificate निकालने के लिए कितनी fees लगती है जितना बड़ा काम उतना बड़ा दाम सिंपल certificate fees आपके business के हिसाब से लगती है यानि आपका कोई छोटा पानी पूरी या juice का stall है आपकी सालाना कमाई 12 लाग से कम है तो आपकी registration की एक साल की fees सिर्फ मातर सौ रुपय है अगर आपका dairy, vegetable oil processing unit या meat बेचने का business है तो आपके license की fees आपके सामान की बिकरी पे depend करेगी जो के साल के 100 रुपय से 7,500 तक है अब सब business के बारे में यहाँ बताना तो मुंकिन नहीं retailer, marketer, hotel और restaurant की fees सालाना कमाई की अनुसार अलग-अलग है website पे आपको इसके बारे में पूरी जानकारी मिल जाएगी बस आपको website पे नेचे जाकर fee structure पे click करना होगा और आपकी business की जानकारी आपके पास चलो, अब सब कुछ जान लिया पर यह certificate मिलेगा कब तक? 30 दिन? 15 दिन? ने, यह आपको सिर्फ 2-7 दिन के अंदर मिल जाता है और उसके लिए आपको कहीं जाने की भी ज़रूरत नहीं है आपके registered email ID पे हफते भर के अंदर आपके पास आ जाता है जहां से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं easy right? और फिर भी, अगर यह आपको 2-7 दिन के अंदर नहीं मिलता है तो आप website पे आपका reference number डाल के status भी चेक कर सकते हैं तो हमने आपके अधिकतर सब सवालों के जवाब दे दिये हैं अब अगली बार आपकी मा या आपके दोस्त को सिर्फ ये वीडियो भेज के उनकी problem solve कर सकते हैं खाता बुक हमेशा आपकी business में help करने के लिए खड़ा है तो subscribe करें और comments में बताएं कि आप और किस बारे में सुनना चाते हैं मिलते हैं अगली वीडियो में नमस्कार